हलो फ्रेंट्स अभी काफ स्वागते हैं हमारे एक और ग्रेंड न्यूसी के एपिसोड में आज हम बात करने वाने टाउनल ट्वैल की कुछ और न्यू अपडेश के बारे में तो जेता जेता कि आप यहां पर न्यू सेशन में देख सेकते हो क्वालिटी ओफ लाइफ चेंज यह अभी अभी जर्स न्यू आया तो मैंने सोचा इसके बारे में को वीडियो बनानी चाहिए तो यहां पर आप देख सकते हो क्वालिटी ओफ लाइफ चेंज इसमें टाउनोर 12 में इन्होंने फ़र्फ ब्लैंड में लिगा है बता देतों, name change, brand available free change, will start at a cost of 500 jams, अगर आप first time name change करो तो आपको cost देनी पड़े की 500 jams, अगर आपने एक बार name change के लिए और आप पिछ से name change करना चाहते हो, तो यह price just double हो जाएगी, 500, 8 हो जाएगी, 1000 jams second की price होगी, अगर second बार आप name change करते हो, इस तरह चाहिए प्राइस ज camps तक, तो यह बढ़ती रहेगी, जैसे जैसे आप ज्यादा name change कर पाऊगे, तो यह अच्छी वात है कि टाउनल 12 पे इनोंने एक name change का feature available करा रहे है, और एकुर बढ़िया हैं आप अपडेट आ रहे है, क्लाइं कास्टर sleep mode, तो अगर आप अपना क्लाइं कास्टर को sleep mode में दालते हैं, तो troops जो आप अप अटेक करते हैं, तो troops safe रहेगे, troops बांट नहीं आएगे, तो आप पार अटेक में use कर सकते हो, अगर आपको sleep mode में डालने हैं, तो आप रख भी सकते हो, तो आप उसको copy करके, test कर सकते हो, just within a second, आप पूरा base layout, चोरी कर लोगे, तो यह एक और अच्छी बात है, in clan games में इन्होंने बोला है, 1012 आने के पार थोड़ी बहुत ज्यादा improvement होने वाल यह, वह tool में भी होगी, in game आपको notifications मिल जाए कि जैसा क्या आप पड़ सकते हो है, आपर and the cool down between sharing replays, there's been reduced from 30 minutes to 5 minutes, यहाँ पर cool down जो होता था, वो 5 minutes का रहे जाएगा, पहले 30 minutes से reduce कर दिया गया है, 30 minutes to 5 minutes का यहाँ पर cool down रहेगा, तो replay share करने में, जैसे कि आप कोई भी replay share करते थे तो पहले मांगता था almost one hour या two hour लगते थे बाद में आप share कर पार दे थे जैसे कि अपी में आपको एक चीद करके दिखा दे तो, जैसे कि मेरा replay में ने share कर दिया, ठीक है, यह clan में में ने share क रहा होगे, तो यह को अच्छी चीज है, तो यह कुछ updates की leak यहां पर clash of land की official members ने दी है, तो guys, hope so, Townwall 12 जल्दी आए, and, हम सभी वेचे भी अभी COC काफी interesting हो चुका है, वापिस से अपने back time में लोड चुका है, तो guys, देखते अब क्या कुछ नया आता है, और मैं आपके न को लग रहा कमेंड में की केसा होगा, Townwall 12 मुझे कमेंट कर दीजिएगा, चलो guys, bye bye, thanks for watching,